Hello everyone, welcome again in learn with dhritiman. बच्चों, हमने किया था Class-8 का चैप्टर नंबर 6 का पार्ट 1 और अब हम करने जा रहे हैं Part-2 Class-8 chapter 6। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। राजस्थान में कुटीर एवं लघु उद्योगों के विकास हेतु राजस्थान लघु उद्योग निगम किस प्रकार कार्य करता है? राजस्थान में कुटीर एवं लघु उद्योगों के विकास हेतु राजस्थान लघु उद्योग निगम किस प्रकार कार्य करता है? तो किस प्रकार कार्य करता है? ये निगम रियायती दरों पर ऋण प्रोवाइड कराता है, तकनीकी सहायता देता है और विपणन यानी मार्केट जो दिया जाता है, विपणन की सुविधाएं प्रदान करता है, यानी बेचने की सुविधाएं वो प्रदान करता है। ठीक है, तो राजस्थान लघु उद्योग निगम उद्योगों के लिए क्या-क्या करता है? निगम रियायती दरों पर ऋण प्रोवाइड कराता है, तकनीकी सहायता मुहैया कराता है और विपणन यानी उनको बेचने की, क्रय विक्रय की सुविधाएं प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लघु व कुटीर उद्योगों की प्रमुख समस्याएं कौन सी हैं? लघु व कुटीर उद्योगों की प्रमुख समस्याएं कौन सी हैं? तो कौन सी हैं? वित्तीय संसाधनों की कमी, कच्चे माल की कमी, सीमित बाजार, उत्पाद गुणवत्ता, ऊर्जा की कमी, अवशिष्ट पदार्थों का उपयोग आदि। कौन-कौन सी कमियां हैं? वित्तीय संसाधनों की कमी, कच्चे माल की कमी, सीमित बाजार, उत्पाद गुणवत्ता, ऊर्जा की कमी और अवशिष्ट पदार्थों का उपयोग आदि। ये क्या है? ये लघु व कुटीर उद्योगों की प्रमुख समस्याएं हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जैसलमेर और जोधपुर की कौन सी खादी प्रसिद्ध है? जैसलमेर और जोधपुर में जो खादी बनाई जाती है वो कौन सी ऐसी खादी है जो बहुत प्रसिद्ध है? और वो है मैरीनो खादी। इसको क्या कहा जाता है? मैरीनो खादी है जो जैसलमेर और जोधपुर की बहुत प्रसिद्ध है राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऊनी खादी से निर्मित प्रसिद्ध बरड़ी राजस्थान के किस जिले से संबंधित है? ऊनी खादी से निर्मित प्रसिद्ध बरड़ी, बरड़ी राजस्थान के किस जिले से संबंधित है? तो किस जिले से संबंधित है? जैसलमेर से। राजस्थान के जैसलमेर जिले में ऊनी खादी से बरड़ी बनाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किस जिले के कंबल प्रसिद्ध हैं? राजस्थान के किस जिले के कंबल प्रसिद्ध हैं? तो ऊनी कंबल कहाँ बनाए जाते हैं? बीकानेर में बनाए जाते हैं। तो बीकानेर के जो कंबल हैं वो बहुत प्रसिद्ध हैं राजस्थान के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खादी व ग्रामोद्योग संस्थानों में सूती, ऊनी व रेशमी धागों से बनी वस्तुओं के अतिरिक्त किसका कार्य किया जाता है? खादी व ग्राम उद्योग संस्थाओं में, देखिए खादी और ग्राम उद्योग संस्थाओं में नाम से अगर देखा जाए तो हमें ऐसा लगता है केवल खादी का काम किया जाता होगा, यानी वस्त्रों का काम किया जाता होगा, इससे ज्यादा नहीं होता है, है ना। लेकिन एक्चुअलिटी क्या है, यहाँ सूती, ऊनी व रेशमी धागों से बनी वस्तुओं के अलावा भी कार्य किया जाता है। और वो कौन से कार्य हैं? मधुमक्खी पालन, अगरबत्ती निर्माण, चर्म उद्योग के अंतर्गत जूते, चप्पल, पर्स, थैले आदि जो बनाए जाते हैं, ये सब कैसे आते हैं, ये किसमें आते हैं? ये खादी व ग्राम उद्योग संस्थाओं के अंतर्गत आते हैं। क्या क्या आते हैं? मधुमक्खी पालन, अगरबत्ती निर्माण, चर्म उद्योग से संबंधित जैसे जूते, चप्पल, पर्स, थैले आदि वस्तुओं का जो निर्माण कार्य है, ये सभी खादी व ग्राम उद्योग संस्थाओं में आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बुनकरों को सरकार द्वारा किन कार्यक्रमों के तहत सहायता प्रदान की जाती है? बुनकरों को सरकार द्वारा किन कार्यक्रमों के तहत सहायता प्रदान की जाती है? तो देखिए इनमें जो कार्यक्रम है ये काफी इंपॉर्टेंट है। एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम, एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम, आवास योजना, ये दो एक विशिष्ट कार्यक्रम है जिनके मार्फत सरकार बुनकरों को विशेष सहायता प्रदान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में किन क्षेत्रों में गन्ने के रस से गुड़ व खांडसारी का निर्माण किया जाता है? राजस्थान में किन क्षेत्रों में गन्ने के रस से गुड़ व खांडसारी का निर्माण किया जाता है? तो किन क्षेत्रों में किया जाता है? कोटा, बूंदी, भीलवाड़ा और उदयपुर जिले में ये कार्य होता है। कोटा, बूंदी, भीलवाड़ा और उदयपुर में गुड़ व खांडसारी का निर्माण गन्ने से किया जाता है। अच्छा, एक बात और इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन है, वो ये कि मौसमी उद्योग किसे कहा जाता है? तो देखिए इस चीज को आप इस प्रकार से समझ सकते हैं, जब गन्ने की फसल होती है, क्या होती है? गन्ने की फसल होती है, तो जब गन्ने की फसल होगी तभी तो गुड़ बनेगा, तभी तो खांडसारी बनेगी, तभी तो शक्कर का निर्माण होगा। तो क्या हुआ, गन्ने की फसल के ऊपर आधारित हो गए ये उद्योग। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, जब गन्ने की फसल आएगी तो ये उद्योग चलेंगे, गन्ने की फसल नहीं आएगी तो ये उद्योग उस वक्त नहीं चलते हैं। तो इस स्थिति में क्या कहा गया, इनको कहा गया मौसमी उद्योग। ये आप विशेष तौर पे याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जाता है बाकायदा कि इनमें से मौसमी उद्योग कौन सा है। तो ऐसे उद्योग जो एक पर्टिकुलर समय में, एक निश्चित समय में ही चलते हैं, जैसे कि शक्कर उद्योग, रस, गुड़ और खांडसारी का उद्योग, ये कैसे टाइम पे चलेगा? जब आपके गन्ने की फसल आएगी तभी चलता है ना विशेष तौर पे। तो ये कैसा उद्योग कहलाएगा? ये आपका मौसमी उद्योग कहलाता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
राजस्थान के किन क्षेत्रों में तेल घानी क्षेत्र अधिक है? राजस्थान के किन क्षेत्रों में तेल घानी क्षेत्र अधिक हैं? तो किन क्षेत्रों में अधिक हैं? अलवर, भरतपुर, सवाई माधोपुर और जयपुर आदि। यहाँ पे क्यों है? क्योंकि जहाँ पर सरसों पैदा ज़्यादा होती है वहाँ पर सामान्यतः तेल ज़्यादा निकाला जाता है, क्योंकि अपने राजस्थान में सब बहुत मात्रा में सरसों का तेल मिला निकाला जाता है। तो अलवर में तो अलवर, भरतपुर, सवाई माधोपुर, जयपुर, यहाँ पे क्या है, सरसों की खेती बहुत होती है और यहाँ पे पैदावार भी काफ़ी अच्छी है, तो इसी वजह से तेल घानी क्षेत्र भी यहाँ पर स्थित है। तो राजस्थान के अलवर, भरतपुर, सवाई माधोपुर और जयपुर जैसे क्षेत्र हैं, वहां पर तेल घानी क्षेत्र सर्वाधिक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किस जिले में मूंगफली के तेल की खल निर्मित की जाती है? राजस्थान के किस जिले में मूंगफली के तेल की, याद रखिए सरसों के तेल की नहीं, मूंगफली के तेल की खल निर्मित की जाती है। तो कहाँ पर की जाएगी? अजमेर साइड में, क्योंकि अजमेर में यहाँ इसकी पैदावार होती है। तो अजमेर में कोटा, बूंदी, बारा व पाली में भी तिल्ली के तेल की खल बनाई जाती है, लेकिन अजमेर में किसकी बनाई जाती है? मूंगफली की। अलवर जैसे क्षेत्रों, अलवर, सवाई माधोपुर जैसे क्षेत्रों में किसकी है? वहां पर आपको सरसों की मिलेगी खल। यहाँ पे आपको अजमेर में मूंगफली की मिलेगी और कोटा, बूंदी, बारा और पाली में तिल्ली के तेल की खल मिलती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के जयपुर जिले में स्थित जौहरी बाजार किस हेतु विश्व प्रसिद्ध केंद्र है? राजस्थान के जयपुर जिले में स्थित जौहरी बाजार किस हेतु विश्व प्रसिद्ध केंद्र है? देखिए ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है और ये क्वेश्चन आ भी चुका है, तो इस चीज को याद रखिएगा। ये किसके लिए प्रसिद्ध है? सोने चांदी के आभूषणों एवं रत्नों के लिए। ये जो जयपुर का जौहरी बाजार है वो सोने चांदी के आभूषणों एवं रत्नों के लिए बहुत प्रसिद्ध है, विश्व प्रसिद्ध ये केंद्र है राजस्थान का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में लाल पत्थर किस जिले में पाया जाता है? राजस्थान में लाल पत्थर किस जिले में पाया जाता है? तो देखिए लाल पत्थर के आपने बहुत सारे कारखाने देखे होंगे चलते हुए, ये धौलपुर एरिया में बहुत ज्यादा मात्रा में मिलता है। राजस्थान में जो लाल पत्थर है वो किस जिले में सर्वाधिक पाया जाता है? धौलपुर में। इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में संगमरमर का पत्थर किस जिले में पाया जाता है? राजस्थान में संगमरमर का पत्थर किस जिले में पाया जाता है? तो किस जिले में? राजसमंद में, नागौर, उदय उदयपुर, अजमेर, बांसवाड़ा आदि जिलों में पाया जाता है। राजस्थान में कई जिलों में ये पाया जाता है। राजसमंद, नागौर, उदयपुर, अजमेर और बांसवाड़ा आदि जिलों में संगमरमर का पत्थर पाया जाता है राजस्थान के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में पीला पत्थर किस जिले में पाया जाता है? राजस्थान में पीला पत्थर किस जिले में पाया जाता है? देखिए लाल पत्थर किस में पाया गया था? धौलपुर में। और पीला पत्थर जैसलमेर में पाया जाता है। पीला पत्थर कहाँ पाया जाता है? जैसलमेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में कोटा स्टोन किस जिले में पाया जाता है? राजस्थान में कोटा स्टोन किस जिले में पाया जाता है? तो देखिए इसके तो नाम से ही निश्चित है ये कहाँ पाया जाएगा, कोटा स्टोन, कोटा यानी कोटा में पाया जाएगा। तो कोटा स्टोन कोटा में मुख्यतः पाया जाता है, इसलिए इसको कोटा स्टोन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में ग्रेनाइट पत्थर किस जिले में पाया जाता है? राजस्थान में ग्रेनाइट पत्थर जो है वो किस जिले में पाया जाता है? तो किस जिले में पाया जाता है? जालौर में। जालौर में ग्रेनाइट पत्थर राजस्थान के अंदर पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूती वस्त्रों की राजधानी किसे कहा जाता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूती वस्त्रों की राजधानी किसे कहा जाता है? तो सूती वस्त्रों की राजधानी मुंबई को कहा जाता है। यहाँ भारत की बात की जा रही है और सूती वस्त्रों की राजधानी मुंबई को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का सबसे प्राचीनतम उद्योग किसे माना जाता है? राजस्थान का सबसे प्राचीनतम उद्योग किसे माना जाता है? तो सबसे प्राचीनतम उद्योग कौन सा है? वस्त्र निर्माण का उद्योग। राजस्थान का जो सबसे प्राचीनतम उद्योग है वो वस्त्र निर्माण को, वस्त्र निर्माण जो उद्योग है उसको माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में सूती वस्त्रों का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? भारत में सूती वस्त्रों का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो कहाँ होगा? वो होता है महाराष्ट्र और गुजरात में। भारत में जो सूती वस्त्र हैं उनका सर्वाधिक उत्पादन महाराष्ट्र और गुजरात क्षेत्र में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलिए, राजस्थान में सूती वस्त्रों से संबंधित पहली मिल कहाँ व कब स्थापित की गई? राजस्थान में सूती वस्त्रों से संबंधित पहली मिल कहाँ व कब स्थापित की गई? तो देखिए अठारह सौ नवासी में अजमेर के ब्यावर में इसको स्थापित किया गया था। अठारह सौ नवासी में सूती वस्त्रों से संबंधित जो पहली मिल बनी थी वो कहाँ थी? अठारह सौ नवासी में अजमेर के ब्यावर में स्थापित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? राजस्थान का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है मैनचेस्टर? यह है भीलवाड़ा। राजस्थान का जो मैनचेस्टर है भीलवाड़ा को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की वस्त्र नगरी किसे कहा जाता है? राजस्थान की वस्त्र नगरी किसे कहा जाता है? तो राजस्थान की वस्त्र नगरी कौन सी है? वो भी भीलवाड़ा ही है। राजस्थान की मैनचेस्टर और राजस्थान की वस्त्र नगरी कौन सा है? भीलवाड़ा जिले को कहा जाता है। इस भीलवाड़ा के साथ जब राजस्थान में जैसे वस्त्रों के लिए जैसे भीलवाड़ा फेमस है, वैसे ही हमारे भारत में अन्य कई स्थान अलग-अलग चीज़ों के लिए फेमस हैं, जैसे ढाका की मलमल, मसूलीपट्टनम की छींट, कालीकट के केलिंको और बुरहानपुर, सूरत और बड़ोदरा के सुनहरी जरी, सुनहरी जरी का काम हेतु ये विश्वविख्यात क्षेत्र हैं। ये हमारे भारत के वो क्षेत्र हैं आसपास के।
जो मतलब विश्व प्रसिद्ध हैं, विश्वविख्यात हैं वस्त्रों के मामले में। ढाका की मलमल, मसूलीपट्टनम की छींट, कालीकट के केलिंको, बुरहानपुर, सूरत और बड़ोदरा के सुनहरी जरी, ये सभी विश्वविख्यात हैं अपनी अपनी जगह पे। ये क्वेश्चन आपके जो सी टेट में है ये दो बार आ चुका है। कितनी बार? दो बार आ चुका है। तो ये छोटा क्वेश्चन नहीं, ये फिर दोबारा भी रिपीट होने के बहुत चांसेस रहते हैं ऐसे क्वेश्चंस के, तो इसको भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में सर्वप्रथम कब व कहाँ समुद्री सीपियों से सीमेंट बनाने हेतु प्रयास किया गया? भारत में जो सर्वप्रथम कब व कहाँ पर समुद्री सीपियों से सीमेंट बनाने हेतु प्रयास किया गया था, तो कहाँ किया गया था? ये 1904 ईस्वी में मद्रास के अंदर किया गया था। भारत में जो सर्वप्रथम जो समुद्री सीपियों से सीमेंट बनाने का काम किया गया था वो कहाँ किया गया था? मद्रास में 1904 ईस्वी में किया गया था। इसको आप याद भी कैसे रख सकते हैं? देखिए समुद्री सीपी है, अब राजस्थान में समुद्र तो मिलेगा नहीं आपको, यहाँ तो रेगिस्तानी जहाज मिलेंगे, हैं। तो ये समुद्र कहाँ मिलेगा आपको? समुद्र तो आपके मेगा सिटीज और ये दक्षिणी क्षेत्रों में ही सर्वाधिक मिलेगा। तो ये क्या है, मद्रास ऐसा ही शहर है जहाँ के पास समुद्र टकराता है। तो 1904 ईस्वी में कहाँ किया गया था? मद्रास के अंदर समुद्री सीपियों से सीमेंट बनाने हेतु पहली बार प्रयास किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान राज्य का पहला सीमेंट कारखाना कब व कहाँ बनाया गया? राजस्थान राज्य का पहला सीमेंट कारखाना कब व कहाँ बनाया गया? तो कब व कहाँ बनाया गया? 1915 में बूंदी जिले के लाखेरी में इसको बनाया गया था। पहला सीमेंट कारखाना जो राजस्थान का था वो 1915 में स्थापित किया गया था बूंदी जिले के लाखेरी में। कहाँ पर? बूंदी जिले के लाखेरी में सीमेंट कारखाना राजस्थान में पहली बार स्थापित किया गया था 1915 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सीमेंट उद्योग हेतु कच्चा माल क्या-क्या आवश्यक है? सीमेंट उद्योग के लिए जो कच्चा माल होता है वो क्या-क्या हमें रिक्वायर्ड होता है वो इसमें पूछा गया है। तो कौन-कौन सा उपयोगी है? चूना पत्थर चाहिए होता है सीमेंट उद्योग के लिए, जिप्सम चाहिए होता है और कोयला चाहिए होता है। तो देखिए चूना पत्थर, जिप्सम व कोयला आदि जो चाहिए होते हैं वो सीमेंट उद्योग को कच्चे माल के लिए अनिवार्य रूप से चाहिए होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किस जिले को सीमेंट उत्पादन के लिए आदर्श जिला माना है? राजस्थान के किस जिले को सीमेंट उत्पादन के लिए आदर्श जिला माना है? तो किसके लिए, किसको माना है? चित्तौड़गढ़ को, क्योंकि यहाँ पर बहुत मात्रा में इसको कच्चे माल की उपलब्धता आसानी से हो जाती है। तो इसी वजह से ये जो क्षेत्र है इसको सीमेंट उत्पादन के लिए आदर्श जिला माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की पहली शक्कर मिल कब व किस जिले में स्थापित की गई? राजस्थान की जो पहली शक्कर मिल थी वो कब व किस जिले में स्थापित की गई थी? तो कब की गई थी? 1932 में चित्तौड़गढ़ के भूपाल सागर में की गई थी, जो वर्तमान में बंद है। 1932 में चित्तौड़गढ़ के भूपाल सागर में की गई थी 1932 में, जो कि राजस्थान की पहली शक्कर मिल थी। ठीक है, और ये वर्तमान में कार्यान्वित नहीं है, मतलब कार्यरत नहीं है, बंद हो चुकी है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेज किसे कहा जाता है? Very very important question. SEZ किसे कहा जाता है? एस ई जेड, सेज किसे कहा जाता है? सेज बच्चों उसे कहा जाता है जो तीव्र औद्योगिक विकास एवं रोजगार के साधनों में वृद्धि के उद्देश्य से विशिष्ट क्षेत्रों का निर्धारण किया जाता है। जो मतलब प्रौद्योगिकी का विकास हो, रोजगार ज्यादा हो सके, तो उसके लिए हम गवर्नमेंट ने क्या किया, छोटे-छोटे क्षेत्रों में जगहों को बांट दिया और एक विशिष्ट स्थान उनका नाम दे दिया। तो इस निर्धारण में जो अलग-अलग क्षेत्रों का निर्धारण किया गया, इसको क्या कहा गया? सेज कहा गया। अलग-अलग जो पार्ट हैं उनको क्या कहा जाता है? सेज कहा जाता है। तो तीव्र औद्योगिक विकास एवं रोजगार के साधनों में वृद्धि के उद्देश्य से विशिष्ट क्षेत्रों का निर्धारण जो किया गया है वो क्या कहलाता है? सेज कहलाते हैं। ठीक है, और जब बात करें राजस्थान का सबसे बड़ा सेज कहाँ स्थापित किया गया है, राजस्थान का जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का सबसे बड़ा सेज कहाँ स्थापित किया गया है, तो वो भी हमें पता होना चाहिए। राजस्थान का जो सबसे बड़ा क्षेत्र है सेज का वो है सीतापुरा जयपुर में। सीतापुरा जो इंडस्ट्रियल एरिया है, जिसको हम सामान्य तौर पे क्या बोलते हैं, सीतापुरा इंडस्ट्रियल एरिया जो जयपुर में स्थापित है, ये राजस्थान का सबसे बड़ा सेज है। क्या है ये? राजस्थान का सबसे बड़ा सेज है सीतापुरा जयपुर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड किस जिले में स्थित है? हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड किस जिले में स्थित है? तो किस जिले में स्थित है ये? उदयपुर में। उदयपुर में जो हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड है वो उदयपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किन जिलों में रासायनिक उद्योगों का कार्य मुख्यतः किया जाता है? राजस्थान के किन जिलों में रासायनिक उद्योगों का कार्य, उद्योग का कार्य मुख्यतः किया जाता है? तो किन जिलों में किया जाता है? डीडवाना, कोटा, अलवर, उदयपुर व चित्तौड़गढ़ आदि में इसका कार्य सामान्यतः किया जाता है। रासायनिक उद्योग हैं जो कहाँ कहाँ पे हैं? डीडवाना, कोटा, अलवर, उदयपुर व चित्तौड़गढ़ आदि में इनका मुख्यतः कार्य किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में इंजीनियरिंग व इंस्ट्रूमेंट्स उद्योग किन क्षेत्रों में किया जाता है? राजस्थान में इंजीनियरिंग में इंस्ट्रूमेंट्स उद्योग किन क्षेत्रों में किया जाता है? तो किन क्षेत्रों में किया जाता है? यह है कोटा, भरतपुर, जयपुर, अजमेर व अलवर। कौन कौन से हैं? कोटा, भरतपुर, जयपुर, अजमेर व अलवर आदि में राजस्थान में इंजीनियरिंग व इंस्ट्रूमेंट्स उद्योग का कार्य किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खेतड़ी कॉपर कॉम्प्लेक्स किस जिले में स्थित है? खेतड़ी कॉपर कॉम्प्लेक्स किस जिले में स्थित है? तो देखिए इसके नाम से ही पता है कि ये झुंझुनू के खेतड़ी में स्थित है। कहाँ पे है? झुंझुनू के खेतड़ी में, इसीलिए वजह से इसको खेतड़ी कॉपर कॉम्प्लेक्स कहा जाता है। तो झुंझुनू के जिले में स्थित है। और इसी के साथ आपका होता है ये चैप्टर समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।